क्या आप यकीन करोगे अगर मैं आपसे बोलूं आज से ऑलमोस्ट 30 साल पीछे ऑलरेडी एक ऐसी फिल्म बन चुकी है जो आज 2023 में बनने वाली adipurush से 10,000 गुना टाइम्स बेटर है, वो भी हर फील्ड में। adipurush में बुरा क्या है वो तो हर कोई बता रहा है, बीमारी तो पता चल गई, लेकिन अब कुछ इलाज भी तो ढूंढना पड़ेगा ना। बस ये वीडियो उन सब लोगों के लिए दवा का काम करेगा जो मेरी तरह adipurush के ओवरडोज से बीमार हो चुके हैं। और सबसे कमाल की बात, इस पुरानी वाली फिल्म का बजट इस नई वाली adipurush के वन टेन से भी कम है। भरोसा नहीं होता ना, अब हो जाएगा। Ramayan the legend of Prince Ram, ये है वो क्लासिक सिनेमा जिसको कल रात देखा मैंने और फाइनली adipurush के सारे पाप धुल गए मेरे। कानों पे यकीन नहीं होगा आपको, लेकिन ये ramayan वाली फिल्म एक्चुअली जापानीज सिनेमा है, इंडियन नहीं। जी हाँ, सोचो हमसे हजारों किलोमीटर दूर बैठे लोग हमारे कल्चर को ज्यादा अच्छे से समझ गए, जबकि ये लालची फिल्म लाइन वाले अभी भी बुद्धू हैं। adipurush को देखकर ना सबसे बड़ी शिकायत लोगों के दिमाग में यही थी कि फिल्म को बहुत जल्दबाजी में बनाया गया, वो भी सिर्फ पैसा कमाने के मकसद से। लेकिन ये जो पुरानी वाली फिल्म है ना, वो कैसे बनाई गई, इसके पीछे की कहानी लिटरली हिला के रख देगी आपको। कैसे बनती है ramayan पे असली फिल्म, आज पता चलेगा। इस फिल्म के जो क्रिएटर थे वो इंडिया आते हैं नाइनटीन एटीज में, अयोध्या पे बेस्ड एक फिल्म के बारे में थोड़ा रिसर्च कर रहे थे ये। यहाँ पहली बार इनको श्री राम के बारे में पता चलता है। लोगों से ऐसी कहानियां सुनने को मिलती हैं राम भगवान की कि एक जापानीज बंदा हिंदू कल्चर से इतना ज्यादा इंप्रेस हो जाता है कि वो इसको पूरी दुनिया में फैलाने का फैसला करता है एक फिल्म के थ्रू। सुन के हैरान हो जाओगे आप, टोटल सिक्सटी साठ ट्रिप्स किए थे इन्होंने जापान से इंडिया, बार बार ramayan के बारे में रिसर्च करने के लिए। पूरे दस साल लगाए इन्होंने ramayan पे अपनी फिल्म तैयार करने में। एक भी छोटी सी गलती करना इनको मंजूर नहीं था, क्योंकि इनका मानना था कि भगवान राम पे जब फिल्म बनेगी तो भगवान खुद उसको देखने आएंगे, जो जिस मकसद से फिल्म बनाएगा उसको वैसा वापस मिलेगा। टोटल चार सौ पचास लोगों की टीम ने मिलकर फाइनली उस जमाने में ऑलमोस्ट पचास करोड़ के बजट से इस एनिमेशन फिल्म को तैयार किया। अब मैं बताती हूँ आपको दस ऐसी चीजें जो तीस साल पुरानी एक जापानीज फिल्म ने दो हज़ार तेईस में बनने वाली इंडिया की सबसे महंगी फिल्म से बेहतर करके दिखाई हैं। adipurush में राघव एक सुपर हीरो हैं, बस जिसकी तारीफें सुनाई जाती हैं, इनका नाम लेके ये हो जाता है, वो हो जाता है, वगैरह वगैरह। क्यों, किस लिए, कैसे, राघव को दुनिया इतना मानती क्यों है, किसी ने बताया पूरे तीन घंटे में? जवाब है ना। लेकिन इस एनिमेटेड फिल्म में राम कौन है, इनको भगवान क्यों माना जाता है, दुनिया इनको adipurush क्यों बोलती है, एक एक चीज समझाई गई। भगवान विष्णु से राम का कनेक्शन क्या है और धरती पे उन्होंने ये अवतार लिया ही क्यों, सब कुछ फिल्म में आपके सामने रखा जाएगा। पॉइंट नंबर टू, शायद adipurush वाले बताना भूल गए कि अयोध्या में राम भगवान का एक परिवार भी था। ramayan सिर्फ पांच कैरेक्टर से नहीं बनती, राम, लक्ष्मण, सीता, हनुमान, रावण। राम भगवान का अयोध्या से प्यार और भरत जैसे भाई का उनका चौदह सालों का लंबा इंतजार। उनके चरण पादुका को सर पे रख के सिंहासन पे बिठा दिया राजा बना के, भरत खुद कभी राजा नहीं बने। adipurush देखने वाले बच्चों को ये सब कहाँ से पता चलेगा, इसीलिए उनको ये एनिमेटेड फिल्म दिखाना। पॉइंट नंबर तीन, adipurush के राघव अपनी जानकी और भाई के साथ एक गुफा में क्यों रह रहे थे, इस सवाल का जवाब मैं सात दिनों तक नहीं ढूंढ पाई अभी भी। जबकि इस एनिमेटेड फिल्म में राम भगवान का कनेक्शन दिखाया है पेड़ पौधे, जानवर, चिड़िया, हर उस चीज से जो सांस लेती है।
जब भगवान खुद जंगल में उनके बीच उतर आए तो हर कोई खुशी से पागल हो गया, वो जंगल किसी स्वर्ग से कम नहीं था। राम कोई जंग लड़ने थोड़ी आए थे जंगल में जो किसी दुश्मन से छुपकर गुफा में अपना टेंट लगाएंगे। पॉइंट नंबर चार, अच्छा चलो मान लिया राम गुफा तक पहुंच भी गए, लेकिन adipurush ने ये तो बताया ही नहीं कि राम जंगल गए क्यों थे। आप चौंक जाओगे ये सुन के कि adipurush पूरे तीन घंटे की, जबकि ये एनिमेटेड फिल्म सिर्फ दो घंटे में खत्म हो जाती है। उसके बावजूद इस फिल्म में राम की बैक स्टोरी भी है, उनके पास्ट को समझाया जाता है, अयोध्या से उनको क्यों बाहर निकाला गया, सबसे जरूरी सवाल का जवाब भी है। राजा दशरथ कैसे मजबूर हो गए, रानी कैकेयी को किसने भड़काया और राम के दूर जाने के बाद अयोध्या के राजा की जान तक चली गई इस दुख में। छोटी छोटी लेकिन इंपॉर्टेंट डिटेल जिसके बिना ramayan अधूरी है, सिर्फ दो घंटे में सब कुछ बताना ये खुद में एक अचीवमेंट है। पॉइंट नंबर पांच, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है adipurush जो फिल्म है ना वो रावण की कहानी ज्यादा बताती है, मतलब उसकी डिटेल का ज्यादा ध्यान रखा है इन्होंने। जैसे भगवान ब्रह्मा का रावण को वरदान या फिर शिवलिंग के सामने बैठकर वीणा बजाना और माता सीता का हरण करते वक्त रावण का उनको बिल्कुल ना छूना। जबकि ramayan का नाम ramayan इसीलिए है क्योंकि उसमें राम की कहानी बताई जाती है, good versus evil not evil versus good, दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। इस एनिमेटेड फिल्म ने राम को ट्रिब्यूट दिया है, जबकि adipurush ने राम को कमजोर दिखाया हर एक चीज में, उनके कैरेक्टर पे जीरो काम किया। अगर छोटा बच्चा adipurush को देखेगा तो वो बड़ा होकर रावण के बारे में गूगल करेगा, ना कि राम के बारे में। यही इस फिल्म की सबसे बड़ी हार है। पॉइंट नंबर छह, रावण को इतना इंपॉर्टेंस देने के बावजूद फिल्म बनाने वाले लोगों ने उसको जोकर बना के रख दिया, स्पेशली दस सर वाला स्पेशल इफेक्ट आथू। ये लोग भूल गए रावण खुद ब्राह्मण था, वो भी ऐसा जिसने अपने नौ सर काट के चढ़ा दिए अपनी भक्ति को सिद्ध करने के लिए। इस एनिमेटेड फिल्म में पता है रावण को आवाज किसने दी? The legend Amrish Puri sir ने। उन्होंने रावण का कैरेक्टर ईवल होने के बावजूद उसके इंपैक्ट को बनाए रखा है पूरी फिल्म में। Ramayana कभी रावण के बिना पूरी नहीं होगी, ये इस फिल्म को देखकर समझ आएगा, जबकि adipurush में रावण को कभी याद नहीं रखना चाहोगे जिस तरह उसको दिखाया। पॉइंट नंबर सात मुझे वाकई हैरान कर देता है कैसे एक जापानीज फिल्म क्रिएटर hindi में इतने पावरफुल डायलॉग्स लिखवा सकता है, रिस्पेक्टफुल और मीनिंगफुल। मतलब लैंग्वेज का जो लेवल है ना इस एनिमेटेड फिल्म का, वो हर सीन में याद दिलाता है कि हम भगवान की कहानी देख रहे हैं, कोई मामूली फिल्म नहीं। और इसके ठीक उल्टा adipurush का तो कहना ही क्या, बस गाली देना बाकी रह गया फिल्म में। अब तो राइटर साहब ने ये तक बोल दिया कि हनुमान भगवान नहीं थे, वो तो सिर्फ राम के भक्त थे, भगवान बाद में हम लोगों ने बनाया उनको। पॉइंट नंबर आठ, जो adipurush की सबसे बड़ी कमजोरी है और इस एनिमेटेड फिल्म की सबसे बड़ी ताकत, ramayan के साथ जुड़े हुए इमोशंस। कितने की शर्त लगाओगे adipurush के एक भी सीन में आपको इमोशनल फील नहीं होगा, हाँ बस गुस्सा कंटिन्यूस आएगा हंड्रेड परसेंट शुरू से एंड तक। जबकि ये दूसरी वाली फिल्म एनिमेटेड है, इसमें कोई इंसान नहीं दिख रहा है, फिर भी कहानी के थ्रू इमोशंस पब्लिक तक पहुंच जाते हैं। भाई का भाई से प्यार, पति का पत्नी से प्यार और जनता का अपने राजा से प्यार और एक भक्त का अपने भगवान के लिए प्यार, सब कुछ है इस सो कॉल्ड एनिमेटेड फिल्म में। पॉइंट नंबर नौ, adipurush एक कोशिश है अपने बॉलीवुड को हॉलीवुड जैसा दिखाने की, इसीलिए रोशनी को अंधेरे में बदल दिया और एंडिंग को एवेंजर्स में। पूरा ध्यान वीएफएक्स बनाने पर डाल दिया या फिर किंग कॉन्ग को इंडिया लाने में, उससे भी ज्यादा थैनोस को ट्रिब्यूट देने के लिए रावण का इस्तेमाल करने में। जबकि ये जो दूसरी वाली फिल्म है ये सिनेमा को हिस्ट्री की तरफ ले जाती है, हिंदू कल्चर को पोर्ट्रे करने की सच्ची कोशिश एकदम सिंपल तरीके से। राम जो बोलते हैं, राम जो देखते हैं, राम जो सिखाते हैं, सिर्फ उस पर फोकस डाल के फिल्म का इस्तेमाल करना एक मैसेज देने के लिए। हॉलीवुड और उसका वीएफएक्स।
गया तेल लेने। पॉइंट नंबर दस जो सबसे जरूरी है और दोनों फिल्मों के बीच का सबसे बड़ा फर्क है, adipurush के राघव वाले रोल में prabhas की कास्टिंग और परफॉर्मेंस जिसने फिल्म को डुबा दिया, रिलीज से पहले ही लोगों ने इसको ठुकरा दिया। तो दूसरी तरफ एक एनिमेटेड फिल्म का लीड कैरेक्टर जिसको दूर से देखकर ही बच्चा बच्चा बता देगा ये श्री राम है, इसको बोलते हैं मिशन सक्सेसफुल। और गलत मत समझिएगा, सिर्फ लुक्स का अंतर नहीं है दोनों में, जिस तरीके से स्क्रीन पे दोनों को प्रेजेंट किया गया उसमें जमीन आसमान का फर्क है। एक बाहुबली बनने की सस्ती सी कोशिश जिसने भगवान को मामूली सा सुपर हीरो बना के रख दिया, लोग भूल जाएंगे कुछ दिनों बाद। तो दूसरा जो हर इंसान के दिमाग में Ramayana सुन के राम का पोस्टर आता है उसको स्क्रीन पे उतार देने वाला जादू कभी नहीं भूल सकता कोई इस चेहरे को। सारे पॉइंट्स तो खत्म हो गए, लेकिन एक मजेदार बात बताऊं जो adipurush के पास है लेकिन ये एनिमेटेड फिल्म उसमें चूक गई। मार्केटिंग जिसके दम पर adipurush ने 400 करोड़ छाप दिए और ये एनिमेटेड फिल्म बेचारी 1993 में इंडिया के अंदर बुरी तरह पिट गई। लेकिन जब जागो तभी सवेरा, गलती सुधारो मेरे दोस्त, आज अभी इसी वक्त इस फिल्म को देख डालो, वो भी विद फैमिली। adipurush के जख्म भर जाएंगे, गारंटी मेरी। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.